दोस्तो नीट एक्जाम पेपल लीक अब मामला पहुँच गया है हाई कोड तो यहीं CBI की जांच की भी मांग कर रहे हैं अब परिक्षा रद कराने की भी अपील है तो बहुत कुछ चल रहा है अब हाई कोड में एक्जाम को लेकर जो कि मेडिकल से रिलेटेट एक्जाम होता है नीट एक्जाम दोस्तो MBBS में दाखिले के लिए हुई नीट यूजी की परिक्षा के पेपल लीक कम मामला पटना हाई कोड पहुँच गया है हाई कोड में अरजी दाय कर पेपल लीक की जांच CBI से करने और परिक्षा को रद कर नए सिरे से परिक्षा कराने की मांग नहीं है सालों के मेहनत पर पानी फेडने वालों पर कठोर कारिवाई की जानी चाहिए अरजी में अन्रोद किया गया है कि कोशन पेपल लीक मामले की जांच CBI से कराई जाई दोस्तों हाई कोड के वकील सुजीत कुमार सिनहा की और से जो विशाल सौरव ने याची का दाय रहे हैं और देश के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है क्योंकि जो इसमें भाग लिया है जिन वेड़्यार्टियों ने सालों साल मेहनत कर रहे हैं किसी का एक्जाम बहुत अच्छा गया है और हाई कोट ने यह कह दिया कि वह रिजब वह नहीं माने रखेगा दुबारा से तो उन पे क्या बीतेगी क्योंकि आपका जो एक्जाम आप बहुत पढ़े लिखके गए हो लेकिन जब एक्जाम पेपर टाइम आता है तो वह टाइम होता है कि आप कैसे एक्जाम को एक्जेक्यूट कर रहे हो उस समय आपने अच्छा किया हो लेकि अगली बार वो नहीं ह हो पाया उसी तरह से आपके नंबर उस तरह से नहीं हो पाए तो उसका जिम्मेदार कौन होगा दोस्तों मुझे तो लगता है कि और जैसे खून मडर यह सब यह गिटनैपिंग यह सब जतने बड़े संगीन अपराद है ना तो पेपर लीक मामला भी एक बहुत ही बड़ा स संगीन अपराद है इसमें भी जो भी क्राइम करता है उसको भी कठोर सजा मिलने चाहिए जैसे खून करने पर मिलता है जैसे कि किडनैपिंग या फिर कोई और अपराद करने पर कोई सजा मिलती है ना जैसे बड़ी सजा मिलती है जेल या फिर इतने तो वैसी सजा ऐसे पे पर देने के बाद, तो क्या होगा, तो वो डिप्रेशन में चले जाएंगे, डिप्रेशन में जाने के बाद, वो कुछ ऐसा कदम उठा लेंगे, जो कि फिर बाद में पस्ताना पड़ेगा, तो बहुत चीज़े हैं, क्योंकि यह छोटी मोटी बात नहीं है, लाखों लोग ब इस चीज़े हो जाते हैं, जब सब कुछ एक्जाम हो जाता है, सब कुछ अछे से चले जाता है, जब ऐसी खबर आती है, कि वो एक्जाम का पेपर पेपर पहले से लीक हो गया था, और कैसे लीक हो गया था यार इतना बड़ा एक्जाम है देश का न मेडिकल का बहुत बड़ा एक्जाम होता है क्योंकि कुछी बतब लाखो चातर देते हैं लेंगि कुछी चातरों को मौका मिलता है मेडिकल में MBBS की सीट अपने नाम करने का तो ये बहुत बड़ा एक्जाम होता है और बहुत ही इसमें सेक्योटी भी टाइट होती है बहुत ही बड़ी बात है और ये देश के लिए और जो सराज्य के लिए बहुत ही शरमदा की बात है क्यों उन्हों शरम आनी चाहिए यार ऐसे पेपर लीक करके पैसे कमाने से अच्छा है ना कुछ और करें क्योंकि अगर आपने ऐसा किया अगर कोट ने आपको फिर से छोड़ दिया या फिर ऐसा कहा कि दुबारा से पेपर होगा और उन बच्चों को छोड़ दो मतलब जिन्होंने किया है ना उनको छोड़ दो जिन्होंने पेपर लीक किया है तो वह गल्त है ना इनको भी सक्त स सजा मिलनी चीछ सक्त सब्सक्राइब